Hello everyone, welcome back. मैं Advocate rumani आज आपके लिए एक इंटरेस्टिंग टॉपिक लेकर आई हूँ। कई लोगों के माइंड में कंफ्यूजन होता है कि ये lawyers, advocate, barrister, advocate on record, senior advocate, advocate general, attorney general, government pleader, public prosecutor, इन लोगों में डिफरेंस क्या है? क्या advocate एंड lawyer एक ही होता है? आइए आज हम इसके ऊपर बात करेंगे। law students के साथ-साथ आम इंसान को भी ये जानना ज़रूरी है कि इनमें डिफरेंस क्या है। आज हम इसी के ऊपर बात करेंगे। आइए स्टार्ट करते हैं। यहाँ हम बात करेंगे दो टर्म्स की, lawyer एंड barrister. एक पर्सन जिसने लॉ की पढ़ाई की हो, जिसके पास लॉ की डिग्री हो, चाहे वो तीन साल की हो या पाँच साल की, वो lawyer कहलाता है। lawyers के पास अधिकार नहीं है कि वो क्लाइंट के किसी भी केस को कोर्ट में रिप्रेजेंट करें, राइट। barrister, barrister की बात हो-, बात आती है, मतलब एक इंसान जिसने लॉ की डिग्री, वही लॉ की डिग्री इंग्लैंड से ली हो, उसे barrister कहते हैं। अब हम यहाँ बात करेंगे Advocate की। वह इंसान जो अपने आप को बार काउंसिल ऑफ इंडिया में रजिस्टर्ड कर लेता है, उसे हम Advocate बोलते हैं। ऐसे समझिए, जिस इंसान के पास लॉ की डिग्री है, जिसने BCI bar council of India का एग्ज़ाम क्लियर कर लिया है और अपने आप को बीसीआई में एनरोल करा लिया है, एंड उसके बाद उसको वहाँ से लाइसेंस मिल जाता है प्रैक्टिस करने का, जिसे सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस बोलते हैं, वो Advocate कहलाता है, राइट। तो एक Advocate बनने के लिए आपको बार काउंसिल ऑफ इंडिया से सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस लेना होता है। उसके बाद आप किसी भी कोर्ट में प्रैक्टिस कर सकते हैं। सो, एक Advocate के पास राइट है कि वो क्लाइंट के केसेस को कोर्ट में प्रेजेंट कर सके। उसके पास ये अधिकार है कि वो अपने क्लाइंट के पक्ष को कोर्ट में प्रेजेंट कर सके, राइट। ये एक Advocate कहलाता है। अब बात आती है senior advocate की। Supreme court and high court ये उपाधि उन वकीलों को देते हैं जिनके पास काफ़ी एक्सपीरियंस और नॉलेज होती है। वह वकील जिनके पास मोर देन टेन इयर्स की प्रैक्टिस हो और बहुत से केसेस में वो अपीयर हुए हों कोर्ट में, उनकी एज फोर्टी फाइव इयर्स हो या उससे ज़्यादा, जिन्हें senior advocate कहते हैं। उनका जो गाउन, उनका जो कोट होता है वो Advocate के कंपैरिजन डिफरेंट होता है। इनकी फ़ीस भी हाई हो जाती है।
So senior advocate designated either by Supreme Court or High Court, practice as an advocate for not less than 20 years. He must be the age of 45 years. He cannot file a vakalatnama. Senior advocate wear gowns that have flaps on the shoulders. Right. यहाँ बात करेंगे हम Advocate on Record की, AOR। हर कोर्ट के अपने कुछ रूल्स, कुछ फंक्शंस होते हैं। वैसे ही सुप्रीम कोर्ट के अपने कुछ रूल्स और फंक्शंस हैं, जिसमें एक रूल ये है कि एक AOR, Advocate on Record, ही सुप्रीम कोर्ट में केस फाइल कर सकता है। मतलब एक AOR के पास ही राइट है कि वो सुप्रीम कोर्ट में केस फाइल कर सकते, किसी और Advocate के पास ये अधिकार नहीं है। AOR बनने के लिए आपको सुप्रीम कोर्ट का AOR एग्ज़ाम क्लियर करना होता है। आपके पास 5 ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए, जिसमें 4 ईयर की प्रैक्टिस और 1 ईयर की ट्रेनिंग एक AOR के अंडर होनी ज़रूरी है। एक AOR जिसके पास आप ट्रेनिंग करेंगे उसके पास 10 इयर्स से ज़्यादा का एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है। सो, एक ए, एक Advocate on Record वह advocate who has passed a qualifying examination conducted by the Supreme Court of India. Only an AOR can file a vakalatnama, a petition, an affidavit or any other application on behalf of a party in the Supreme Court. AOR must have 5 year of experience, 4 year of practice plus 1 year training within an AOR. Right? तो ये है एक Advocate on Record बनने का प्रोसीजर। यहाँ बात करेंगे Advocate General की। Advocate General को अपॉइंट करने का काम स्टेट गवर्नर का होता है। Advocate General स्टेट गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट करते हैं कोर्ट में। मतलब अगर स्टेट गवर्नमेंट को कोई भी मैटर में प्रॉब्लम आती है और कोर्ट में रिप्रेजेंट होना होता है तो वह अधिकार होता है Advocate General का कि वो स्टेट गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट करे कोर्ट में। यह फर्स्ट लॉ ऑफिसर होते हैं स्टेट के। अगर स्टेट को लीगल मैटर में एडवाइस चाहिए हो तो वह भी Advocate General देते हैं। Article 165 of Indian Constitution is related to the office of Advocate General of State. He is the highest law officer of the state. Advocate General is a legal advisor to a state government.
The governor appoints the advocate general of state on the advice of the council of minister of the states. Right? करते हैं Attorney General की। Attorney General वह होते हैं जो सेंटर को रिप्रेजेंट करते हैं कोर्ट में, राइट, जो सेंट्रल गवर्नमेंट के लीगल मैटर्स को कोर्ट में रिप्रेजेंट करते हैं उन्हें Attorney General कहते हैं। जैसे Advocate General के पास ये राइट है कि वो स्टेट के मैटर्स को कोर्ट में रिप्रेजेंट करे, वैसे ही सेंटर्स के मैटर को कोर्ट में रिप्रेजेंट करने का काम Attorney General का होता है। Attorney General को अपॉइंट करने का काम प्रेसिडेंट का होता है, राइट। ये सेंट्रल गवर्नमेंट के सारे लीगल मैटर्स को उन पर एडवाइस देते हैं। Article 76 of Indian constitution mention करता है कि ये हाईएस्ट लॉ ऑफिसर हैं कंट्री के, मतलब इन्हें first law officer of the country, देश के फर्स्ट लॉ ऑफिसर कहा गया है, right. As a chief legal adviser to the government, he advise the union government on all legal matters. He is appointed by the president on the advice of government. He must have either completed 5 years in High Court of any Indian state as a judge or 10 years in High Court as an advocate. ये होते हैं Attorney General. Solicitors General, the Solicitor General of India जो होते हैं वो Attorney General के सबऑर्डिनेट होते हैं। इन्हें देश का सेकंड लॉ ऑफिसर कहते हैं। Solicitor General is appointed for a period of 3 years by appointment committee of cabinet chaired by Prime Minister, right? यहाँ बात करेंगे हम दो टर्म्स की, पब्लिक प्रोसिक्यूटर और Government Pleader की। जब आपने अपनी लॉ की डिग्री ख़त्म करी, अपने आप को बार काउंसिल ऑफ इंडिया में रजिस्टर कराया, अब आपका नेक्स्ट स्टेप है समाज के लिए, सोसाइटी के लिए कुछ करने का, राइट। जब आप सोसाइटी के लिए कुछ करना चाहते हैं तब आप क्या कर सकते हैं? हमारा जो ये सिस्टम है ना लॉ का, अगर कोई भी इसमें पर्सन के अगेंस्ट कोई भी क्राइम किया जाता है, एक सिंगल पर्सन के अगेंस्ट कोई क्राइम किया जाता है, तब ये माना जाएगा ये जो क्राइम है ना ये सोसाइटी के अगेंस्ट है, राइट। इसको ऐसे समझिए, एक एक्स है और एक वाई है। एक्स ने एक वाई के अगेंस्ट कोई क्राइम किया तो जो वाई है वो एक्स के अगेंस्ट केस फाइल करेगा, राइट। पर जो वाई का केस होगा, हम्म, वो स्टेट लड़ेगा, क्योंकि जो क्राइम है वो समाज, सोसाइटी के अगेंस्ट क्राइम कमिट किया गया है। तो वो जो वकील है वो स्टेट को क्रिमिनल केस में रिप्रेजेंट करता है। एक विक्टिम के साइड को जब स्टेट के थ्रू प्रेजेंट किया जाता है तो उसे पब्लिक प्रोसिक्यूटर कहते हैं।
राइट। Public prosecutor का काम तब शुरू होता है जब पुलिस अपना इन्वेस्टिगेशन ख़त्म कर चुकी होती है और चार्जशीट फाइल कर दी जाती है कोर्ट में। जो सिविल मैटर्स होते हैं, सिविल केसेस होते हैं, उनको स्टेट के थ्रू विक्टिम की साइड को कोर्ट में रिप्रेजेंट करने का काम गवर्नमेंट प्लीडर का होता है, राइट। तो section 2 subsection 7 of code of civil procedure which include any officer appointed by the state government to perform all or any of the functions expressly imposed by the Code of Civil Procedure on the government pleader and also any pleader acting under the directions of government pleader. इसे कहते हैं गवर्नमेंट प्लीडर, जो स्टेट के थ्रू विक्टिम के पक्ष को कोर्ट में सिविल मैटर्स में प्रेजेंट करता है। सो फ्रेंड्स, ये था इन सब में डिफरेंस, राइट। आई होप आपका कंफ्यूजन अब दूर हुआ होगा। अगर स्टिल आपके माइंड में कुछ कंफ्यूजन अभी भी हो तो आप मुझे मेल कर सकते हैं। मेरी मेल आईडी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, राइट। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ like करेगा और subscribe करेगा मेरा चैनल फॉर अपकमिंग वीडियोस। तब तक के लिए be safe and stay home. Thank you.